JAI SHRI KRISHNA, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पॉजिटिव रहें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें, आप ढेर सारी सफलता प्राप्त करें। तो डियर, आप सबकी रिक्वेस्ट पे हम लेकर आए हैं candle wax reading और हम इस कैंडल वैक्स के थ्रू आपको बताएंगे आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, ठीक है, उनकी एनर्जी और उनका नेक्स्ट एक्शन, क्या महसूस कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। तो देखते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको लंबी सी गहरी सांस लेकर जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं, अब देखो यहाँ पर तो कोई ऐसा सिस्टम है नहीं कि एक ऑप्शन चूज़ कर लीजिए, है ना। ये तो कहीं ना कहीं कलेक्टिव एनर्जी ही होने वाली, कलेक्टिव रीडिंग ही होने वाली है। तो आपको मन ही मन में उनका नाम सोचना है, उनका ध्यान करना है एक तरीके से, ठीक है। कुछ भी उनके बारे में आप सोचिए और हम आपको बताएंगे कि इस वक्त उनके मन में आपको लेकर क्या चल रहा है, वो आपके लिए क्या महसूस कर रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं और उनका अगला कदम, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए, आपके रिश्ते के लिए, ठीक है। दो पल रुका ख्वाबों का कारवां और फिर चल दिए तुम कहाँ हम कहाँ। शायद जिम्मेदारियाँ, रिस्पॉन्सिबिलिटी, कुछ भी समझ लीजिए। कुछ पल के लिए आप लोग मिले, बातचीत हुई, थोड़ा एक दूसरे को जाने परखे और प्यार भी हुआ। उसके बाद जैसे कि या तो हालात ऐसे बने, कुछ ऐसा हुआ कि ना चाह कर भी अलग होना पड़ा। इनके नेम का इनिशियल डी हो सकता है, जी हो सकता है। और आपके लिए ये रिश्ता एक प्रश्न चिन्ह बनकर रह गया कि जब जाना था तो आया ही क्यों, है ना? जब यही करना था, जब इसे मुझे रुलाना ही था, तो फिर मेरी ज़िंदगी में आया क्यों? बहुत सारी चीज़ें आपके अंदर ना एक सवाल की तरह घूमती हैं कि क्यों, किस लिए हुआ ऐसा। इनकी डेट ऑफ बर्थ किसी महीने की पाँच तारीख, दो तारीख, छः तारीख, आठ तारीख को हो सकती है, जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं। इनके नेम का इनिशियल आई और टी भी हो सकता है, ठीक है। ये पता है, देखो जिनके लिए भी आप ये रीडिंग देख रहे हो, इन्होंने बिल्कुल जैसे कि कुछ मजबूरी में लिए गए फैसले होते हैं ना, इंसान चाहता नहीं है कि ऐसा हो, पर हो गया है। हम्म? हमें तो बहुत सारे लोगों के पर्सन ऐसे हैं जो शायद अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं, या फिर यूँ कहो कि वो अपनी फैमिली से बहुत ज़्यादा डरते हैं, ठीक है, ऐसे भी दिख रहे हैं हमें। शुरू शुरू में ये रिश्ता किसी की तरफ से भी जुड़ा हो, किसी की तरफ से भी चीज़ें आगे बढ़ी हों, लेकिन ऐसी थी ना जैसे शुरू शुरू में बहुत जोश के साथ, बहुत ही पैशनेट होकर बिना सोचे समझे रिश्ते को आगे बढ़ाया, ठीक है, लेकिन बाद में चीज़ें सब कुछ स्लो होते चली गई। पहले हमें ऐसा लगता है कि आप सीरियस नहीं थे, लेकिन इन्होंने हर तरीके से आ, आपको सीरियस कर दिया। ऐसी ऐसी बातें की इन्होंने कि आप सीरियस हो गए। और फिर जब कमिटमेंट की बात आई, जब रिश्ता आगे बढ़ाने की बात आई, जब घर में बात करने की बात आई, तो इन्होंने आपसे बातचीत कम कर दी। आप लोगों के बीच बहस भी खूब हुई है जहाँ तक, पर आप आज तक इनको भूल नहीं पाए। हम ऐसा बोलेंगे कि ये रिश्ता ऐसा है जिसमें बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग भी थी, बहुत अच्छी बॉन्डिंग भी थी, एक दूसरे को समझते भी थे आप लोग, ठीक है। तो ऐसा लग रहा था कि ज़िंदगी बहुत अच्छे से आगे बढ़ जाएगी, ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुज़र जाएगी एक दूसरे के साथ।
लेकिन अब समझ नहीं आ रहा है कि ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। आप इनको भूल नहीं पा रहे हैं, आप आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, और इनकी तरफ से ना हाँ ना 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 कुछ। बहुत समय तक आपने जैसे इंतज़ार किया है इनका, बहुत लंबे समय तक इंतज़ार किया है कि मुझे रीज़न ही बता दो, दूर जाने की वजह ही बता दो, अगर मुझसे कोई गलती हुई है तो मुझे वो भी बता दो, अगर मुझसे गलती हुई तो मैं उसे सुधार करूँगी। पर हम आपको बताएं, देखो अगर आप अब इनकी करंट फीलिंग्स जानना चाहो, ये हमने कंडीशन बताई है जिससे आप इस रीडिंग को खुद से रिलेट कर सको कि हाँ ये आपकी है, ठीक है। अभी हमने कंडीशन बताई है, हम आपसे बताएं अभी इनकी जो करंट फीलिंग्स हैं कुछ ऐसी है जैसे कि प्रेयर कर रहे हैं ये दिन प्रतिदिन, इन्हें ऐसा एहसास हो रहा है कि आप इनसे दूर जा रहे हो। जैसे कि पहले इन्हें पता था कि आप उनसे बहुत प्यार करते हो, ये तो ये भी जानते हैं कि वो मुझसे बहुत प्यार करती है, बहुत प्यार करता है और मेरे लिए कुछ भी कर सकती है, कुछ भी कर सकता है, ठीक है। जिसमें इनको लगता था कि आप इनके लिए कुछ भी कर सकते हो, आप इनके लिए दुनिया से लड़ सकते हो, इन्हें ये बात बहुत अच्छे से पता थी, बहुत अच्छे से। लेकिन अब इनको ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं इन्होंने गलती कर दी है आपसे दूरियां बनाकर, आपसे डिस्टेंस क्रिएट करके। कोई इतना चाहने वाला है, कोई इतना प्यार करने वाला है और इंसान उसकी वैल्यू नहीं कर रहा है, उसको समझ नहीं रहा है, या फिर वो एक बार घर पे बात भी नहीं कर रहा है, बस ये कह रहा है मुझे पता है कि फैमिली नहीं मानेगी, मुझे पता है कि चीज़ें नहीं ठीक हो सकती, या फिर इनको ऐसा लगा ही नहीं कि ठीक है आ, कुछ स्ट्रॉन्ग फ्यूचर है हम लोगों का, कुछ अच्छी सी ज़िंदगी हम जी सकते हैं। शायद इनको ऐसा लगा, इन्होंने कहीं ना कहीं तो गलती की है एक तरीके से। अब हम आपको बताएं कि इनकी जो करंट फीलिंग्स हैं उसमें ना, उसमें ये हमें बात करते हुए नज़र आ रहे हैं। किससे बात करते हुए नज़र आ रहे हैं? जैसे कि ईश्वर से प्रार्थना करते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि आपने कहीं ना कहीं एक चुप्पी बना ली, आपने कहीं ना कहीं से दूर जाने का जो फैसला किया है वो चीज़ें इनके कानों तक पहुंची हैं, वो चीज़, वो बातें इनके कानों तक पहुंची हैं। तो इनको लग रहा है क्या सच में वो मेरे से दूर जा रही है, क्या सच में मेरे से दूर जा रहा है वो। सोच रहे हैं बहुत ज़्यादा ये, और ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं कि नहीं मुझे थोड़ा और वक्त चाहिए। एक चीज़ हम आपको बताएं, अभी हाल फिलहाल हमें ऐसा लगता है कि इनके घर में कुछ ऐसा हुआ है या कोई सॉरी, पर कुछ लोगों के लिए कि शायद इनकी फैमिली में किसी की डेथ हुई है जिससे बहुत डीपली कनेक्ट थे, ठीक है। कोई भी हो, आ, इनकी फैमिली का बहुत, जैसे कि बहुत मेन इंसान चला गया है, या फिर कोई था इनका रिलेटिव, इनका फ्रेंड जिनसे बहुत कनेक्ट थे ये, और वो अब शायद दुनिया में नहीं है। इस वजह से ये थोड़ा और ज़्यादा अकेलापन महसूस कर रहे हैं। पता नहीं आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, यहाँ पर ओम बन गया है। और अब ये चीज़ तो हम ये नहीं कहेंगे आपको कि हमने कोई जानबूझकर बनाया है, पर ये जो यहाँ पर चीज़ें बनी है ना, ये जो ओम बना है, तो आप ये समझ लो कि ये रिश्ता बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है ये, और ये नहीं ख़त्म होने वाला। और ये जो भी हमें ऐसा लगता है कि शायद ये महादेव जी के साधक हैं, उपासक हैं। अभी हम थोड़ा अलग करके करते हैं जिससे हम आपको ये बाद में ओम दिखा सकें। आप यकीन नहीं करोगे कैसा इतना प्यारा, जैसे कि किसी ने बहुत हिसाब से लिखा हो। हमें ऐसा लगता है कि ये आ, शायद माँ भगवती से प्रार्थना कर रहे हैं, महादेव जी से प्रार्थना कर रहे हैं आपके लिए कि आप इनको छोड़कर ना जाओ, क्योंकि अभी ये बहुत ज़्यादा टूट गए हैं, बहुत ज़्यादा अकेले हो गए हैं, अकेले पड़ गए हैं जैसे। तो इन्हें आपकी याद आ रही है, बहुत याद आ रही है इन्हें आपकी। स्टक हो गए हैं एक जगह पर, ये नहीं आगे बढ़ पा रहे ज़िंदगी में। सोच रहे हैं कि कैसे मनाऊं उसको, कैसे समझाऊं उसको। और एक बात हम बताएं, जैसे कि इनके घर में जो भी अभी गार्जियन है मेन, उनसे ही आपके बारे में बात भी करना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के पर्सन ने तो शायद बात की है आपके बारे में कि मैं उसको प्यार करती हूँ, मैं उसको प्यार करता हूँ और मैं उससे ही शादी करूँगी, उससे ही शादी करूँगा। इनका कॉल आ सकता है बहुत जल्द आपके पास।
आपने बहुत इंतज़ार करने के बाद ज़िंदगी में नई शुरुआत करने के बारे में सोचा है शायद किसी के साथ। आपका अगर कोई म्यूचुअल फ्रेंड है, हमें पहले तो ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद आप लोग जैसे कि अच्छे फ्रेंड हो, ठीक है, अच्छी दोस्ती रही आप लोगों के दरमियान और फिर वही दोस्ती प्यार में बदली है। तो आप लोगों के कहीं ना कहीं कुछ फ्रेंड्स भी हैं जो आपकी बात उधर और उनकी बात इधर पहुंचाते हैं, उनकी बात इधर पहुंचाते हैं। तो आपने शायद किसी से कहा है या फिर आप किसी के साथ नज़दीकियां बढ़ाने की बात कर रहे हैं या फिर शादी करने की, कुछ भी, तो वो बात उनको पता चली है। तो अब उनको डर लग रहा है कि वो आपको खो देंगे क्या? आप सच में उनसे दूर चले जाओगे? सच में आपने उनसे दूर जाने का फैसला किया है? ऐसी बात सोच रहे हैं वो, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं ऐसी बातें, और अंदर ही अंदर ना उन्हें एक, एक एंग्जाइटी सी हो रही है। जैसे पहले उन्हें इतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ता था क्योंकि कोई था शायद उनकी ज़िंदगी में उन्हें समझने वाला, लेकिन हमें ऐसा लग रहा है कि अब वो जो भी इनकी ज़िंदगी से गया है, कौन था हमें नहीं पता, कौन था, शायद दादी थी, माँ थी, या फिर कोई भी जो गया है इनको छोड़कर, उसके जाने के बाद ये बहुत अकेले हो गए। क्यों? पहले दो ही इंसान थे जो इन्हें समझते थे, ठीक है, इनके पूरी फैमिली में एक मतलब वो जो चले गए दुनिया से और एक आप। तो जब आप इनकी ज़िंदगी में थे और वो भी थे, तो इनको ऐसा लगता था कि फैमिली के अगेंस्ट तो नहीं जाएंगे, तकलीफ़ तो किसी को भी नहीं देंगे। और ये आपके बारे में उनसे बातें भी करते थे कि मेरा उसके उसके साथ ऐसा ऐसा है, मैं उसको पसंद करती हूँ, पसंद करता हूँ, ठीक है, ये सारी बातें इन्होंने उनको भी बताई थी। अब वो चले गई हैं या फिर वो जो भी हैं चले गए हैं, तो ये अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा टूट गए हैं, ये बिखर गए हैं। अब इन्हें उस तरह से कोई समझने वाला नहीं है, कोई भी नहीं है समझने वाला। तो कहीं ना कहीं ये अंदर से ना, जैसे एक होता है ना बहुत अकेला पड़ जाना, अंदर ही अंदर मर जाना, ऐसे हालातों से गुजर रहे हैं ये, आप ऐसा समझिए। आप पहले किसी के साथ आगे नहीं बढ़ रहे थे, लेकिन अब आपने कहीं ना कहीं सब भगवान पे छोड़ दिया है कि ठीक है, अगर उसको आना होता तो वो अब तक आ जाती, आ जाता, और अगर नहीं आया है तो शायद हमारा इतना ही साथ था। आपने बहुत इंतज़ार करने के बाद ही ये डिसीजन लिया है कहीं ना कहीं।
इनका मन पता है कैसा है? इनका मन शुरुआत से ही थोड़ा चंचल टाइप थे। जैसे चंचलता होती है ना मन में, एक स्टेबल माइंड नहीं होता, एक स्टेबिलिटी नहीं होती माइंड में। बातें तो बहुत अच्छी अच्छी कर लेते हैं, अट्रैक्टिव कर लेते हैं और कहीं ना कहीं भावुक भी हो लेते हैं बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ों को लेकर, लेकिन जो होता है ना कि मन में चंचलता बहुत ज़्यादा रही है इनके, और उसी चंचलता ने रिश्ते भी आगे बढ़ाए और उसी चंचलता ने चीज़ें ख़त्म भी करी हैं। दृढ़ संकल्प वाले व्यक्ति नहीं है ये, ठीक है। तो जैसे जैसे इन्हें गब-, मतलब एहसास हो रहा है, वैसे वैसे ये आपसे नज़दीकियां बढ़ाना चाह रहे हैं, वैसे वैसे ये आपके करीब आना चाह रहे हैं, अपनी फैमिली में बातचीत करना चाह रहे हैं। तो डियर, अभी ये बहुत एफर्ट्स लगाने के बारे में सोच रहे हैं। ये ऐसा सोच रहे हैं चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसे खो नहीं सकती, मैं उसे खो नहीं सकता किसी भी कीमत में, मुझे चाहे कुछ भी करना पड़े, ठीक है। तो ये, अ, आपके सामने अपने आप को बदल कर प्रस्तुत करने के बारे में सोच रहे हैं कि आप जैसा चाहो वैसा होगा। अब फैमिली से भी बात करने के लिए तैयार हैं ये, और इन्होंने वो जो भी थी ना जिनको इन्होंने खो दिया है, उनको खोने के बाद तो इन्हें बहुत बहुत बड़ा झटका लगा है एक तरीके से, समझ रहे हैं आप, बहुत बड़ा। अब ये आपके पास वापस आकर कहना चाहते हैं कि देखो उस वक्त ना ना मुझे कोई सही रास्ता दिखाने वाला था, ना मुझे ये एहसास था कि मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकती, तुम्हारे बिना जी नहीं सकता, ना मुझे ये एहसास था कि तुम्हारे जाने के बाद और वो जो मेरा अपना है उसके छोड़ जाने के बाद मैं दुनिया में पूरी तरह अकेली हो जाऊंगी, अकेला हो जाऊंगा। मुझे ऐसा एहसास ही नहीं था। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं तुम्हारे बिना रह सकती हूँ, मैं तुम्हारे बिना रह लूँगा। ये मेरी खुशी नहीं थी, मेरी मजबूरी थी, ये समझ लो। और कहीं ना कहीं मैं डिसाइड नहीं कर पा रही थी, कुछ डिसाइड नहीं कर पा रहा था, मैं कोई एक फ़ैसला, कोई एक निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पा रही थी, नहीं पहुंच पा रहा था। और इसी वजह से मैंने तुमसे डिस्टेंस क्रिएट किया, इसी वजह से मैंने तुमसे बातचीत बंद की। लेकिन तुम मेरे लिए बहुत ज़रूरी हो, सांसों की तरह ज़रूरी हो, अब ये पता चला है मुझे।
इसलिए मैं तुम्हारी ज़िंदगी में वापस आना चाहता हूँ। देखो एक बात, ऐसा नहीं है कि अभी भी तुम्हारे खिलाफ भड़काने वाले मेरी ज़िंदगी में नहीं हैं। अभी भी तुम्हारे खिलाफ भड़काने वाले बहुत हैं और अभी भी कहीं ना कहीं मेरे पास ऑफ़र्स भी आ रहे हैं। लोग मुझे प्रपोज़ करना चाहते हैं, मेरे पास रिश्ते लेकर आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन मैं उन सबको रिजेक्ट करना चाहता हूँ, मैं उन सबको रिजेक्ट कर रही हूँ, क्योंकि अब मुझे किसी के बारे में सोचना ही नहीं है। मुझे सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, तुम्हारे बारे में सोचना है, किसी के बारे में नहीं सोचना। क्योंकि तुम्हारे साथ ना मैं बहुत ज़्यादा कंफर्ट महसूस करती हूँ, कंफर्ट महसूस करता हूँ हर चीज़ के लिए। पहले मुझे लग रहा था कि शायद ये बहुत अच्छी दोस्ती है हमारी, लेकिन अब ऐसा लगता है किसी भी रिश्ते में एक अच्छी दोस्ती का होना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर अच्छी दोस्ती ना हुई, सिर्फ रिश्ता कायम हो गया, तो इंसान घुट जाता है, बहुत सारी बातें बोल नहीं पाता जो उसके दिल में ही रह जाती हैं, दिल में ही दब जाती हैं। जैसे कि मेरे अंदर बहुत कुछ है, पर मेरा जो एक दोस्ती का बॉन्ड तुमसे और मेरे उस अपने से था वो किसी से नहीं था। और आज मन में बहुत बड़ा तूफान चल रहा है, पर मैं किसी से कुछ नहीं कह पा रही हूँ, कुछ नहीं कह पा रहा हूँ। अब मुझे ऐसा लगता है कोई समझेगा ही नहीं, किसी से कहने से क्या फ़ायदा। हम्म? तो यकीन करो मेरा, मैं न्यू बिगनिंग करना चाहती हूँ, मैं न्यू बिगनिंग करना चाहता हूँ, मैं सब ठीक करना चाहती हूँ, मैं सब ठीक करना चाहता हूँ। मैं अपनी पूरी ज़िंदगी तुम्हारे साथ जीना चाहती हूँ, तुम्हारे साथ जीना चाहता हूँ। डियर, ये है इनकी फीलिंग्स, समझ रहे हैं? हम आपको बताएं, एक सप्ताह के अंदर इनका कॉल या मैसेज आ सकता है आपके पास, इवन ये खुद भी आ सकते हैं। अगर एज डिफरेंस है, अगर लॉन्ग डिस्टेंस है, कोई भी इशू हो, ये आपके पास वापस आने के बारे में हंड्रेड परसेंट श्योर हैं और सोच रहे हैं। अब किसी से ना कुछ पूछना है, ना किसी से डरना है, बस जो भी इनके घर में इनके मेन गार्जियन थे उनसे इन्होंने बता दिया है कि वो मुझे पसंद है, ठीक है, बात कर ली इन्होंने। ऐसा नहीं है कि अगर उन्होंने मना कर दिया कि नहीं करना तो ये नहीं करेंगे, नहीं नहीं नहीं, सिर्फ बताया है उनका सम्मान रखने के लिए, सिर्फ कहा है कि वो ज़रूरी है मेरे लिए और वो मुझे पसंद है, मुझे उससे शादी करनी है, मुझे उसी के साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। ये उन्होंने सिर्फ बताया एक तरीके से।
आपसे माफ़ी मांगने वाले हैं बहुत जल्द, और आपसे ये भी कहेंगे कि मेरी गलती थी वो जो मैं तुम्हें छोड़ कर गई, तुम्हें छोड़ के गया, उसके लिए मुझे माफ़ कर दो और चलो ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करते हैं। लड़ाई झगड़ा छोड़कर, पुरानी बातों को छोड़कर एक नई शुरुआत करते हैं। आपसे इस तरह की बातें ये करने वाले हैं। और जब पहले आपके साथ ये कनेक्शन में थे तो जैसे होता है ना कि इंसान जल्दबाजी में रहता है हर चीज़ को लेकर, थोड़ी इमेच्योरिटी भी समझ लो या नई नई बात समझ लो, लेकिन अब आपके पास जो आ रहे हैं ना, जैसे कि पूरे परिपक्व होकर, पूरे समझदार होकर एक चीज़ और समझ गए हैं कि कौन अपना है कौन पराया है और ज़िंदगी में किसके साथ लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए, जो सुख में साथ दे, जो दुख में साथ दे, जो हर वक्त पर अपने होने का एहसास कराए, या फिर उन लोगों का जिनके साथ खून के रिश्ते तो होते हैं लेकिन वो सिर्फ तब साथ देते हैं जब आपकी ज़िंदगी में सब बढ़िया चल रहा होता है। तो इन्होंने आपसे इतनी दूरी में ये भी समझ लिया, ये भी परख लिया, आप ये समझ लो। किसी से इन्होंने थोड़ा सा कंसल्ट भी किया है, पूछा भी है कि क्या अगर मैं उसके साथ रिश्ते में आगे बढ़ जाऊं तो मेरे लिए सही रहेगा क्या, ठीक है। जैसे कि आ, कोई है इनसे बड़ा या फिर समझदार, उससे बात भी की इन्होंने आपके बारे में, आपकी पिक्चर भी दिखाई है, आपके बारे में भी बताया है कि क्या ये मेरे लिए सही रहेगी, क्या ये मेरे लिए सही रहेगा। हम ऐसा भी बोल सकते हैं शायद इन्होंने आपके लिए tarrot reading ली है या फिर कहीं पर भी आपसे थोड़ी पूछ, आपके बारे में थोड़ी पूछताछ की है, ठीक है, थोड़ी पूछताछ भी की है कि क्या ये मेरे लिए सही रहेगी, क्या ये मेरे लिए सही रहेगा और आ, हमारा करियर कैसा होगा, हमारा फ्यूचर कैसा होगा, हम अगर एक साथ रहते हैं तो एक दूसरे के लिए कैसे रहेंगे। तो उधर से इनको बहुत पॉजिटिव आंसर ही मिला है, ठीक है। और इसीलिए ये आपको लेकर और भी ज़्यादा श्योर हो गए हैं कि अब कुछ भी हो जाए किसी के बारे में नहीं सोचना है, कुछ भी नहीं सोचना है और अब आंख बंद करके बस उसे मनाना है, उसे अपनी ज़िंदगी से जाने नहीं देना है, उसे हर तरीके से हाथ पैर जोड़ के जैसे भी समझाना पड़े, बुझाना पड़े, मनाना पड़े, मुझे उसे मनाना है। ये अब इनके मन में बात चल रही है, आप इतना समझिए, ठीक है। और हम आपको एक बात बताएं कि जो आप let go करने के बारे में सोच रहे हैं, न्यू बिगनिंग करने के बारे में सोच रहे हैं, हमें पता है ये सिर्फ एक होता है ना कि जब इंसान हार जाता है, थक जाता है, तो आखिर कर क्या सकता है, यही करेगा।
थक जाएगा तो यही करेगा ना कि ठीक है आगे बढ़ते हैं। आपने भगवान पे छोड़ा था ना सब कुछ, भगवान ने इनकी अकल ठिकाने लगा दी है, भगवान ने इनको सही रास्ता दिखा दिया है। और सही रास्ता क्या, आपका रास्ता दिखाया है कि जो केयर, जो प्यार, जो रिस्पेक्ट तुम अपने जीवन में चाहते हो वो सिर्फ तुम्हें वही दे सकती है, वही दे सकता है, ना कि कोई और। जो अपनापन तुम डिज़र्व करते हो ये सब कुछ तुम्हें सिर्फ उसी से मिल सकता है और किसी से नहीं, ठीक है। तो अब इन्होंने मन में ये कहीं ना कहीं सोच लिया है कि मुझे क्या करना है। तो फ़िलहाल आपके पार्टनर की यही एनर्जी है और आपकी चुप्पी, आपका ज़िंदगी में आगे बढ़ने का फ़ैसला उनको खून के आंसू रुला रहा है। आप इतना समझ लो, टूट रहे हैं वो अंदर से, उन्हें समझ नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ, उसे कैसे समझाऊँ कि तुम मेरे लिए बहुत ज़रूरी हो, मुझसे गलती हो गई, या फिर ये समझ लो कि मेरी मजबूरी थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, ठीक है। तो ये एनर्जी है इनकी। I hope कि आप समझ गए होंगे, और समझ गए हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, ठीक है। चलिए हम थोड़ा सा आपके लिए god guidance देख लेते हैं कि ईश्वर क्या कहना चाहते हैं आपसे, ठीक है। ओहो हो हो, प्लीज़ भगवती गाइड करें कि आप क्या कहना चाहते हैं इनसे। अब आप देखो जिनके लिए भी देख रहे थे, ठीक है, ये candle wax reading है, बहुत दिनों बाद की थी हमने, वो भी पता नहीं कैसे कैसे की है। वाह, न्यू बिगनिंग करो, इनके साथ ही करनी है आपको न्यू बिगनिंग, किसी और के साथ नहीं, ठीक है। इनके साथ ही आपको न्यू बिगनिंग करनी है, क्योंकि आप ना जैसे कि बिना मन के किसी के साथ लाइफ में आगे बढ़ जाओगे, ठीक है, उसकी भी ज़िंदगी ख़राब करोगे, अपनी भी ज़िंदगी ख़राब करोगे, क्योंकि आपका मन, आपकी आत्मा तो इन इनके साथ जुड़ी हुई है। और आप गुस्से में एक डिसीजन ले लोगे कि ठीक है मैं लाइफ में आगे बढ़ूंगी तुम्हारे बिना भी, तो फिर आप खुश नहीं रहोगे ना कहीं ना कहीं। बार बार ही न्यू बिगनिंग का कार्ड निकल रहा है। ज़्यादा मत सोचो, खुश रहो, ठीक है, ज़्यादा ओवर थिंकिंग ना करो।
और इन्हें माफ़ कर दो, इन्हें माफ़ कर दो, ठीक है। इनके साथ लाइफ में आगे बढ़ो। ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, ये आपके बिना नहीं रह सकते हैं, ये भगवती भी आपसे कहना चाहती हैं, ठीक है। तो डियर, ये थी इनकी फीलिंग्स। आई होप कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए, कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें। और अगर आप हमें पहली बार सुन रहे हैं, आपका मन कहता आप हमारे चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणिपद्मे हम, ओम साई राम।